असलाम अलेकूम वेलकूम खुश्याम अदीर और मरहबा बीजी केक किचिन में फ्रेंट्स आज में बहुत ही जबदस से एक शामी कबाब बना रही हूँ यानि कबाब तो बहुत तरीके के होते हैं आज मैं आपको चिकिन मलाई कबाब बनाना से खाती हूँ बड़ा जटपत है बहुत ही कम इंग्रीडियन के साथ है लो बज़ट रेसेपी है और इसको आप बच्चों के लांच बॉक्स के लिए भी लांच बाक्स में भी आप उनको दे सकते हैं उनको बहुत अच्छा लगेगा लांच में और राइट फिंस तो टाइम को शॉट कते हुए कम बोलते हुए मैं आप गजली जदी बनाना सिखाते हूँ पहले आप ले जे चिकन ठीके I'll show you the ingredients बॉल चिकन मैंने ले लिये थ्री पीस निया है आपको जितना कपाब बनाना आप उता पीस ले लिजे ठीके तू ब्रेट्स है इमको मैंने अच्छे से ख्रश कर लिया है इसके बाद में चाहिए चाप थरा धनिया चाप थरी मेच और थोरा सा पुदीना चाप ले लिया है उसके बाद सौच लेना है आपको अगर्दिन टेस्ट अलाल मिर्ची में कुटी वीस में स्टमाल करूंगी वान टीजपूंगी ब्लैक पैपर मैस में काली मिर्च स्टमाल खुरूंगी एक अंडा हम इसमें स्टमाल करेंगे अब स्टार्ट करते हैं कहां से यह हमारा बॉयल चिकन है बहुत असान सी रेसेपी है भरीचाट पर बनेगी ठीक है बॉयल चिकन के अंदर हमने क्या करना है कि पहले हम सारे अपनी मसाले इसमें डाल लेते हैं यह हमारी होगे काली मिर्च जितना आपको तिखा चाहिए हो आप जो है मिर्च को टेस्ट बढ़ा सकते हैं और यह मैं डाल रहे हूँ लाद मिर्च ठीक है अब हम इसमें डालेंगे अदा क्लासन का पेस वान थेपिक स्पून हरा धन्या मैं इसमें आद कर दूंगे और मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च ठीक है यह चीजे मैंने इसमें डाल दे आप क्या करना है मुझे इसको अच्छे से कर दे रहा है मिक्स चिकन के साथ मैं इसको अच्छे से इसमें मिक्स कर देती हूँ अब मैं इसमें आट करूंगी क्रीम हाफ कप क्रीम आप इसमें स्तमाल करें थ्री पीस चिकन है ठीक है अराम से इसमें छे से साथ आपके चिकन की कबाब निकलाते हैं बहुत ही मज़िदार होता है बहुत ही यमी होता है और इसको खाने के बाद आपको कोई भी कबाब इतने अच्छे नहीं लगेंगे जितने अच्छे ये कबाब होते मेरा बहुत फेवरेट है अब यह जो हमने डबर रोटी लिया है यह में इसमें एप कर दूंगी अच्छा डबर रोटी का साइड निकालने का जबत नहीं है आप अराम से पूरा डबर रोटी समें स्तमाल करें जो साइड हम वेस्ट कर देते हैं वो आप वेस्ट ना करें यह अच्छी से मिक्स हो गया चिकन को जो है बॉल करने के बाद हाथ से आपने रेशा करना है आपने इसको जो है ग्रैन मिक्सी में नहीं करना वनना यह जब कबाब बनेंगे तो यह भूसा भूसा होंगे रेशा रेशा फिल नहीं होगा ठीक है यह हमारा हो गया कबाब एक अंडा ले लिया यहां मैं इसको कवर करने के लिए ओटमील के इस्तमाल करें ब्राद क्रम का तो सभी स्तमाल करते हैं बढ़ यह बहुत ही हल्दी होता है और मुझे पसंद भी इसका फ्लेवर है और कुछ नया और चेंज भी हो जाता है तो इम उज़िए ओटमील फॉर रैपिंग रैपिंग मैं जल्दी चल्दी अपना क्लीन कर लूँ जागा अब क्या लगता है जिस तरह का भी आप चाहें वैसा आप इसका शेप बना सकते हैं ठीक है आपने इसमें बहुत ही आराम से इसको रैप करना है क्यूंकि यह बहुत सॉफ्ट होता है और इसको इस तरह आप रखके एक जगा ठीक है यह ऐसा मेरा हो गया इसी तरीके से हम सारे अपने शामी कबाब जो है वो बना लेते आपने इस सारे कबाब बना लेते हूं और राइट फ्रेंज। मैंने अपने कबाब भीट करना है आपने इस सारे कबाब करना लेते हूं के लिए राखे वी ठाघ हो राखे लिए रहाए है कि अच्छा मेल है तो क्या ओगा होगा कि यह सारा थेल में जाते ही निकल जाए गा तो हमें जो बेसिक चाहिए हमें के इसकी कोटिंग दिखानी था क्रिश्पी निए ती उसके लिए हमको 10 पर जीए राखना है वे यह तु 10 minutes के लिए set होने के लिए और राइट तो मिलते हैं 10 minutes के बाद फिर हम अपने next step पे चलते हैं okay friends अब 10 minutes हो गए है I'll show you कि ये कितना set हो गया है अभी आप देख सकते हैं कि ये इसके साथ आप अराम सो time तो ये छिपा किया है ठीक है कहीं से भी तोरह सो निकला है पर जादा नहीं निकलेगा टेंजन नहीं लीजेगा यहां अब मेरा जो है ओए गरम हो गया है अब में इसको आइसने आइसने डाती हूँ डीप नहीं करेंगे शलो फ्राइट करेंगे राइट एक करके हम इसमें अपने कबाब और कौन सा ले लूँ यह वाला ले लेती हूँ मुझे असर में मेरा क्या है ना के राउंड जरा माजे का नहीं बनता ना तो मैं क्या करते हूँ जो प्यारा प्यारा लगता उस खो ठाती जाती हूँ आप लोग भी करते हूंगे वैसे लाइफ कुकिंग है और आप सब तो फ्रेंजी है मेरे फैमिली है मेरे तो क्या अभी हाइड़न सी जो भी है हम लोग मज़ा आता है आपके साथ ऐसे फ्रेंज जब हम लोग ऐसा लगते जिसे मिल्की कुकिंग कर रहे हैं जब मिल्के कुकिंग करते हैं तो यह चोटा मोटा उनीज बीस तो चलता ही है बट मज़ा आता है पहले खुद अकेले पकाती थी खुदी बाते करती थी अब आपके साथ करते हूं तो मुझे तो बहुत ही मज़ा आता है इन फैक्स मेरे से 2-3 लोगों ने ये बात पूछी भी है न के वाटसब करके या वीवज 2-3 सब्सक्राइबर भी है और उनसे भी काफी अच्छी मेरी बातचीत हो गई तो उन्हों ने मुसे इंदम से पूछा ना आपने क्या सोचा था विलोग बनाने से पहले तो बड़ा प्यार लगा बट क्यूट लगा के बड़ा ही अच्छा लगा मुझे उनका ये सवाल तो में जवाब दे जिती हूँ कि मैंने कुछ सोचा नहीं व्लोग का के लिए खास के मैं व्लोग परू या व्लोगर बनू मैं व्लोगर्स को ज़रूर देख्ती हूँ अड व्लोगर आखेले बाते हूं तो क्यों नहीं मैं कुछ फ्रेंच और फामली बना लोगर के अंदर बैथे-बैथे क्या करना चाहिए तो मैंने का सबके साथ एक अच्छा सा वो हो जाता है एक फैमिली बन जाता है और मज़ा आता है तो मुझे तरस्ट मी मैंने और कुछ आप लोग के साथ शेयर करों बस यही मेरा सोचता एंजसता बस माइन में आया एंजसता के एक पैना वीडियो कर लिया दूसर वीडियो कर लिया आप लोग उने पसंद कर दिया रिक्वेस्ट आगे तो इस तरह से बस तो तीन चार पाज होता चला गया और आज मैं आपके हूं बड़े ही प्यार से हम इसको टन करना है और ऐसे हमें इसको टन करना है ठीक है तो यही है बस सौर तो कुछ जादा नहीं है बहुत से लोगों ने पूछा के मेरे पास वाट्सप आप आए के सब्स्क्राइबर का के वाट्स यूर इस्टार Okay, so I'll tell you I'm Virgo and my birthday is in September and जब आएगा तो फेर मैं बताऊंगी when is my birthday, it's a surprise तो यह मेरे दूसरे सब्स्क्राइबर का सवाल हो गया पहले का भी मैंने जवाब दे दिया दूसरे का भी जवाब दे दिया और एक बंगलदेश से मेरे पास आया और उनको मेरी धाका की पिश बहुत अच्छी लगी धाका फिश तो उनोंने मुझसे पुछा के are you Bengali? No, I'm not Bengali but I have some connection from Bengal, a very sweet connection from Bangladesh. So, वो भी आगया के चलते रहे तो फिर पता चलता ही रहेगा यह मेरी तीन बड़े मजेके कोचंस थे तो मैने आप नों का जो है वो सवाल का जवाब दे दिया है और अब इसको मैं फ्राइ कर रहे हूँ मेजिया फ्राइं के अपर मैसे फ्राइ कर रहे हूँ और भी कोई comments कोई questions या आपको कुछ भी मुझे पुछना है आप बीजी का page है Facebook पे महाँ पूछ सकते हैं मेरा channel का page YouTube पे आप पूछ सकते हैं comment कर सकते हैं mitä네 को बस यह आप अगा करते हैं और बाते हैं तो पी आप साथ है जो बहुत है जो करते हैं सब आपके साख है हमेशा ही एधक गहीं हो और कभी अगर भूग में किसी को घरना भूर भी जाती हम तो भी आप समझ दोया पेलो को समय। तो और आपना us. नहीं को जा को पिए है। पहलो होती है। मैं क्या बहुतत है। डीख मेरे आपेला के में Saat & कुछ पहले पर की ख्रक्त को बात है। आप सबस्था एंट इभा डहीं आप पते हैं, अपना पर को बात है उब कर आप आपने टिशू पेपर में आउट करना चाहिए, सर्विंग देश से पहले, क्यूंकि जितना भी इसका एक्सीड और होगा, वो सब इसमें आ जाएगा, ठीक है? अब मैं आपको बताती हूँ, ये बाकी के तो मेरे बनते रहेंगे, फिर मैं कॉफी भी अपना बना लूँगी, अभी मैं आपको बताती हूँ, इसको सर्व कैसे करना है, और इसको मैं कार्प के लिखाती हूँ, क्यों इसका अंदर का लोग कहता है, बहुत तोस्मी मलाई का बात हैंगे, and I'll show you, मैं इसको उस्टाय हां से, सजा रहेहूं, ठीक हैं, I'll show you the close-up, pee. तो आपके बोलेंगे कि वह भाई भीजी क्या जबदस रेसेपी दिया है और कॉमें भीजी क्या दिखा देती हूं क्योंकि मेरे लिए तो आप लोग घर वाली बात है अब मैं क्या इसको सजा के और पिक्टर्स बना के आपको इंप्रेस करूं मेरा तो मकसद है कि मेरे जैसे आप भी कोई अच्छा सा रेसेपी जट पर लोग बजट का ले ले तो इसे अच्छी क्या बात है इसलिए मैं कट कर रहे हूं ठीक हो गया सी आपको पता है आप देख सकते हैं और यह शोग यह देख सकते हैं आपको इसलिए गार्ट la Smet आपको पता है एपको देख सकते हैं और रहाइट आपको से अज़रा से क्रिस्पी आ यामी है यह देखियों देखें कितने मज़े का लग रहा है तो यह है हमारी आज की रेसिपे शिकन मलाई कबाब अब अब आपको बहुत अच्छी लगेगी और प्लीज दो ट्राइस रेसिपे अधोम सारी चीज अगर के अंदर अवेलिबल होती है और नए तरह के से खाने को बनाना यह तो बहुत ही मज़ेदार हो जाता है एक ही जासा तिपिकल खा खा के सब थक जाते हैं बिजार हो जात और चिकिन मलाई कबाब है यह और और क्या कहूं मैं आपसे बाते तो बहुत सारी हैं ताइम थोड़ा कम है Okay friends then take care yourself, happy, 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 happy and watching, BG's Kitchen, do comment में कोई आपको बात करनी है पूछनी है जिन लोगोंने बाते की है Thank you so much and आपका भी में जिनोंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो भी मेरा चैनल सब्सक्राइब करें ब्लै बाल इकन को जुरू प्रेस किया करें New new recipes होती है जदपता के पास पहाँ जाएंगी All right then take care yourself, मिलते हैं अगले बाप में आला हाफिज